हेलो बच्चों कैसे हो आप लोग आशा करता हो आप सभी बढ़िया होंगे मजे में होंगे तो आज हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास 10 की यूनिट 6 को डिस्कस करने जा रहे हैं और इस यूनिट का क्या नाम है अब मेकिंग ओफे साइंटेस्ट के जो एक साइंटेस्ट होते हैं विज्ञानिक होते हैं वो कैसे बनते हैं तो हम इस लेसन को पढ़ेंगे एड़ दा एज ओब 22 टू इयर के उस्था में ही एफ फोर्मस कोट अफ दा इयर एकसाइटिड दा साइंटिफिक वर्ल्ड जो एक जो बाइस साल के ही थे जिन्होंने जो स्काउट अफ दा इयर जो बिच्चों को बहुत ही ज्यादा जिनको प्रेड़ना मिलती हैं उन्हों उन्हें बहुत ही एकसाइटिड कर दिया साइंटिफिक वर्ल्ड को फिदे नियो थे उन्होंने क्या दे दी एक नई थे दी क्या थी वो और हाव शैल्वर की जो सेल है कोशी का है वो कैसे काम करते हैं रिचर्ड एच इब्राइट एड़ एड़ इस कोलेज रूमेट एक्स एक आर्टिकल में इन दे प्रोसीडिंग अपड़ नेशनल अकेडमी अप साइंस जो यह आर्टिकल था न इसमें इन्होंने जो थे एकस्प्लेइन की थी तो क्या होता है बच्चों जो यह पीचडी करते हैं जो हाईयर स्टडी करते हैं यह अपना जो भी थे इनकी जो एक scientific journals होती हैं उनमें publish करते हैं पर इनको पूरे जो संसार के लोग scientific world होता है इनको पढ़ते हैं तो it was the first time this important scientific journal had ever published the work of the college it was the first time यह पहला ऐसा समय था जब इस महत्रपूर्ण जो scientific की जो journal थी magazine थी इसने क्या किया था किसी college student का जो work है वो publish किया था हमेशा जो scientific journal होती है न वो PhD कर रहे होते हैं या फिर doctor होते हैं scientist होते हैं उनका जो work है paper है वो in magazine को भेजते हैं और वो publish करते हैं किसी college student का यह बहुत ही वो पहली बार था ऐसा in sports खेल के तोर पे ले ले that would be like making the big league at the age of 15 and hitting home run you your first time at a bat तो भी बोल रहा है कि ऐसा जैसे कि जो वो baseball का जो एक match होता है उसमें home run मार दिया हो मतलब यह है कि उने बहुत ही बड़ी achievement कर ले थी for richard abbright it was the first time in a long string of achievement in science and other field यह क्या था first था जो long जो एक string आ रही थी यानि कि बहुत सारी जो उनोंने क्या की achievement कि किसमें science में विज्ञान में और दूसरे चेतर में and it all started with butterfly और किस से इसकी सारी शुरुवात हुई थी butterfly से butterfly क्या होती है बच्चो हां सर मुझे पता हो तितलिया होती है तो उन्होंने इसकी शुरुवात की थी and only child हो क्या थे अकेले child थे a bright grew up north of reading जो जगह है वहां के जो नोर्थ में उनका जो बड़े हुए थे वो कहां पर Pennsylvania में there wasn't much I could do there हो बोलते हैं he said उन्होंने कहा कि वहां पर करने को इतना ज्यादा था नहीं कुछ वहां पर he said I certainly could not play football और baseball football नहीं कहल सकते थे या baseball नहीं कहल सकते with a team of only one मैं तो खेल आई इतने खेल कैसे खेल लूँगा क्योंकि जो football है या baseball होता है उसमें पूरी team चाहिए होती है वो game खेलने के लिए but there was one thing I could do collect थो क्योंकि वो केले थे वो एक काम कर सकते थे चीजों को इकठा कर सकते थे collect things वो इसका उनोंने हो भी पाली so he did तो नो ने किया and he did and did he ever beginning in the kindergarten a bright collected butterfly with the same determination जब वो kindergarten में थे ना चोटे बच्चे थे वो butterflies को collect करते थे उनको collect करते थे एकठा करते थे the same determination that has marked all his activity वो बहुत ही determinate यानि के ध्यान लगा के वो अपना जो काम करते थे वो he also collected rocks वो क्या collect करते थे संग्रह करते थे rocks का चटानों का चोटे चोटे टुकडों का fossil का जीवास्म का and coins का और सिक्कों का he became an eager astronomer वो बहुत ही क्या होंगे astronomer जो अंतरिक्स में रूची रखते हैं to sometime stargazing all night was कई बार वो पूरे किसको देखते रहते थे star को तारो को देखते रहते थे सारी राज from the first he had a driving curiosity along with a bright mind जो छोटे ही थे ना तो उसका क्या था curiosity थी जानने की जो इच्छा होती है वो थी और क्या था इसका bright mind था तेज दिमाग था हुई he also had a mother who encouraged his interest in learning जोसकी जो मा थी ना उन्होंने भी इनको बहुत ज्यादा encourage किया था क्यों सीखे नई नई चीज she took him on trips वो उसको काम पर ले जाती थी trips पर यात्रा पर ले जाती थी bought him telescope उसके लिए telescope क्रीदा microscope क्रीदा camera क्रीदे और क्या क्रीदा mounting material mounting क्या होता जो पाड उपे चड़ते ना उसके लिए जो material होता वो ख्रीदे and other equipment और दूसरे सारे उपकरण and helped him in many other ways और और जो कई जो ways होते हैं तरीके होते हैं उनमें उनकी मदद की I was his only companion until he started school his mother said उसकी मा ने कहा कि मैं इसकी जो companion थी साथी थी इसके साथ ये खेलता था जब तक इसने school start नहीं किया after that उसके बाद I would bring home friends for him मैं इसके लिए जो है क्या लेके आती थी friends दोस्त आते थे इसके लिए but at night we just did things together प्रणतु जो रात को हम दोनों चीजे करते थे एक साथ Richie was my whole life जो Richie था after his father died जब Richie था वो ही मेरी पूरी दुनिया था जब उनके जो father थे उनकी death हो चुकी थी when Richie was in third grade जब जो Richie था वो third grade में पढ़ रहा था she and her son spent almost every evening at the dining room table वो जो उसकी जो मा थी पर तेक जो साम को बिताते थे कि काम पर जो उनका dining table होता है न जहां पर खाना खाते हैं उस table पर वो बिताते थे if he did not have things to do अगर उसको जो चीज़े हैं नहीं करनी थी I found work from him जो उसकी जो मा थी उसके लिए work ढूंडते थी काम ढूंडते थी not physical work कोई सारे रिक काम नहीं ढूंडते थी वो but learning things पर अईसी चीज़े जिससे उसकी कुछ सीख सके learn कर सके his mother said उनकी मा ने कहा he liked it उनको एक काम पसंद था he wanted to learn वो सीखने चाहते थे he wanted to learn बचो and learn he did और उसने सीखा he earned top grades in schools उसके जो schools में जो अच्छे नंबर आए उसके grades आए marks आए बढ़ी आए on every day thinks he was just like every other kid so every day परते एक जो दिन चीजे थी जो दूसरे बच्चों की तरही थी his mother said उसकी जो मा ने कहा by the time he was in second grade जब वो second grade में था उस time पर क्या हुआ a bright had collected all 25 species of butterflies सभी जो 25 परजातियों की जो butterfly नसल मिलती है ना सभी उसने collect कर ली थी इकठा कर ली थी found around ही जो उसके जो हाउं टाउन में जो species मिलती है तो ये उन्होंने सभी इकठा कर ली थी that probably would have been the end of my butterfly collecting वो he said वो बलता है कि वो हो सकता था कि जो butterfly collect कर रहे है अतितलियों को collect कर रहे है वो मतलब कि हो सकता है कि वो end ही होता उसका but then pranthu क्या हुआ then my mother got me a children book called the travel of monarchics फिर जो मेरी मा है मेरे लिए एक book ले आई और बुक का नाम क्या था the travel of monarchics जो monarchic है उसकी क्या यात्रा that book which told how monarch butterfly migrate to central America वो जो book है वो क्या बताती थी कि जो monarch बटरफ्लाई होती है वो कैसे travel करती है कैसे यात्रा करती है और वो कैसे migrate हो जाती है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना migrate होना बोलते हैं कहां पर central America में opened the world of science to the eager young collector जो eager क्या होता जिसकी जो रूची होती है कुछ नया सीखने पर जो young जवान जो collector था ना उसकी क्या science की जो दुनिया है वो खोली किसने खोली? उस किताब ने और उस किताब का क्या नाम था? The Travel of Monarch X तो उसकी ताब ने इसके नई दुनिया खोली science की इसके लिए At the end of the book जब वो बुक के अंत में थे reader were invited to help study butterfly migration जो readers थे उनको invite किया गया था किसलिए? कि ताकि वो study कर सके पढ़ सके butterfly का जो migration होता हूँ जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं They were asked to tag butterfly for research by Dr. Frederick A. Urgahart of the University of Toronto जो University of Toronto के यह जो थे इनों researcher थे उन्होंने क्या किया था? कि जो butterfly है उसको tag लगा दो Canada के A bright mother wrote to Dr. Urgahart जो उसकी जो मा थी ना bright की उसने डोक्टर को लिखा and soon और जल्दी ही bright was attaching light adhesive tag to wing of the monarch जल्दी है जो हलके से वो tags लगाने लगा किस पर जो butterfly होती है तितलियों के उनको पंको पर wings पर anyone who found a tagged butterfly was asked to send the tag to Dr. Urgahart किसी को भी जो tag जो मिलता था butterfly का उसको बोला गया के भाई इसको जो tag return करो किसको Dr. Urgahart को the butterfly collecting season around reading last six week in late summer जो late जो अंतिम जो summer थी गर्मिया थी वो छेव weeks तक वो सपता तक वो season चला if you are going to chase them one by one you won't catch very many अगर तुम एक तितलियों को पकड़ोगे ना तुम जादा तितलिया नहीं पकड़पाओगे so the next step for a bright was to raise a flock of butterfly तो next जो step था इसके लिए a bright के लिए वो क्या था कि एक जो पूरा जो butterfly है उनको वो raise करे यानि कि उनकी देखबाल करे और उनको बढ़ा करे he would catch a female monarch female monarch को उस butterfly को पकड़ता था वो take a rag उसका जो अंडा ले लेता था and raise them in his basement और जो अपने जो basement था वहां पर उनको बढ़ा करता था raise करता था through their life cycle उनकी जो life cycle होती थी उससे from eggs to caterpillar eggs से कहां पर convert होती थी वो caterpillar से caterpillar से किसमे प्यूपा में और प्यूपा से adult butterfly buddy butterfly में then he would take the butterfly और फिर वो क्या करते था butterfly पर निशान लगा देता था tag कर देता था thousands of monarch in different stage of development यानि कि हजारों जो monarch थे अलग अलग stages में अवस्थाओं में किसमें development में उसमें क्या हो रहा होता था तरक्की development हो रही होती थी इस तरह से उसने उनको tag किया था और six week में उसने कितनी ये वाली कितनी butterfly इकठा करी ये वाली कितनी इस परकार से वो उनको इकठा करता था पकड़ता था number collected eventually क्या हुआ I began to lose interest in tagging butterflies इनका जो है interest है रूची नहीं रही वो tag करने में butterflies को it is tedious यह थकाने वाला काम था and there is not much feedback और इतना जो feedback भी नहीं आ रहा था इसका a bright side a bright ने कहा in all the time I did it we he loved वो हस्ते हो इसने बताय कि इतने भी time पर मैंने किया ना only two butterflies I had attacked were recaptured के जो दो butterfly थी ना जिनको tag किया था वो recapture दुबारा capture की गई थी पकड़ी गई थी and they were not more than seven seventy five mile away from where I lived और वो वहां से 75 मिल की दूरी पर थी जांपर मैं रहता था उतनी दूर वो उड़कर गई थी और वहां से उनको पकड़ा गया था then फिर क्या हुआ in seventh grade जब यो साथवी grade में आया he got a hint of what the real science is उसको एक hint मिली किसकी कि जो real है वास्तविक जो science है वो क्या होती है when he entered a country science fair जब उन्होंने जो country के जो science fair होता है वी ज्यान का जो मेला उसमें हो गई and lost और वहां पर जाकर क्या हो गया हार गई it was really a sad feeling to sit there and not get anything यो बहुत ही जो sad feeling होती है बुरा जो feeling होती है कि not get anything कि इनको कोई नाम वहां पर नहीं मिला while everybody else had won something परन्तु जो दूसरे बच्चे थे ना उनको कुछ ने कुछ something reward जिनको कुछ ने कुछ जरूर मिला था Albert said Albert ने कहा his entry was slide of frog tissue जो उसकी जो entry थी वहां पर competition में क्या थी वहां पर frog यानिके mendak के tissue ते which he showed under a microscope जो जिनको दिखा रहा था किसम माइक्रोस्कोप के नीचे he realized उसको एहसास हुआ the winner had tried to do real experiment जो विजेता था उसने कोशिस की थी जो अचली वास्टविक जो एक्स्पेरिमेंट करने की not simply make a neat display यही नहीं था कि एक साप्सूत्री जो के वो डिस्प्ले कर दी जाए कि मैंने तो बढ़िया साइंस कर दी परन्त वास्टविक में ही उसने बढ़िया साइंसवाला काम किया था, experiment किया था आल्रेडılar कमर्टि बढ़ियु शारी यहनु आस्पिटिशन वाली वह उसके अंदर जा रही थी appearing यानि के आ रही थी I knew that for the next year fair मैं जानता था कि वो यगले साल जो होगा न fair मिला होगा I would have to do a real experiment मुझे कोई एक वास्तो में real सचा को experiment करना पड़ेगा उसके लिए he said उसने कहा the subject I knew most about was the insect or जो subject था जो विश्व था विश्व जिसको सबसे ज़्यादा यह जानते थे वो कौन सा था insect को कीडे मकोडों का work होता काम होता है I had I would have been doing in the past several years कई सालों से जो काम है यह कारिय है insect वाला कर रहे थे यह उनको collect करने का so he wrote to doctor उर्कवाहार्ट उनको उन्होंने पत्तर लिखा for ideas idea के लिए and back came a stack of suggestion और उनके पास कुछ सुजाव आए for experiment experiment करने के those kept bright busy all through high school पूरे high school में जो idea थे इसको busy रखा and led to prize project in country और जो prize project इसने जीते country में and international science और जो उन्तराष्ट्य जो science विज्ञान के जो फेर्स होते हैं मेले उसमें इन्हें इन्हें इनाम जीते for his eighth grade project जो आठमी की ग्रेड में इसको जो project मिला Albert a bright try to find the cause of a viral disease जो viral जो बिमारी होती है उसका cause यानि के कारण पता करने की इसने कोशिस की that kill nearly all monarch caterpillar जो इसने kill मार दिये थे all जो सारी जो monarch होती है जो तितलिया होती है उनको caterpillar को मार दिया था every fewer कुछ सालों में मार देती थी जो viral जो disease होती है बिमारी a bright thought that the disease might be carried bite a beetle वो हो सकता है कि जो एक beetle होता है ना एक छोटा सो जो कीडा होता है वो हो सकता है कि वह वो ले गए हो heat ride raging caterpillar उनको rage करने की pollen portion करने की कोशिस की in the presence of beetle जो petal की प्रिस्थिती में उनको rage करने की कोशिस की I didn't get any real result he said उसने बताया कि मुझे अच्छे जो है इसके result प्रिणाम नहीं मिले but I went ahead and showed that प्रन्तु में आगे गया और शो दिखाया that I had tried the experiment के जो experiment करने की मैंने कोशिस की है try की है and this time I won और इस थाइम वोए जीत गई वई रोय होती है क्या करती है इसको copy करती है the theory was that voice ray look like monarch क्या थी जो जो theory थी कि जो voice ray है वो किस की तरह लिखती है monarch की तरह लिखती है दिखती है because क्योंकि monarchs did not taste good to bird क्योंकि जो monarch होती है वो बढ़िया टेस्ट रही आती है किनको birds को पक्सियों को voice ray on the other head दूसरे हाथ पे do taste good to birds यह पक्सियों को खाने में अच्छी लगती है so the more time more they look like monarch the less they likely they are to become a bird dinner तो अगर वो ज्यादा तर वो monarch की तरह दिखेंगी ना तो वो कम भोजन बनेगी पक्सियों का तो इसलिए वो क्या से कोशिस करती थी monarch की तरह दिखना a bright project was to see उसका जो project था तो वो देखना था कि in fact वास्तों में birds would eat monarch जो bird है वो monarch जो butterfly है उनको खा जाएंगी he found that उनको उसने पाया that a starling would not eat ordinary bird food जो ordinary होता है ना साधार्ण जो bird पक्सी का जो खाना होता है यह होता है को आपर जो bird होता है वो उसको खाएगा नहीं जो bird food होता उसको it would eat all the monarch it could get उसको जितने भी जो monarch मिलते थे ना butterfly वो उनको खा जाता था वो starling bird a bright said उसने कहा later research by other people showed that जो दूसरे लोगों ने जो research की थे ना उन्होंने क्या दिखाया voice ray probably do copy monarch जो voice ray है यह हो सकता है कि यह copy करती हो monarch को this project was placed first in the geology division इसको कितना स्थान मिला first मिला geology में and third overall in the country science फेर जो country का science फेर होगा था ना विज्ञान का जो मिला होता है उसमें कौन सा स्थान मिला तीसरा स्थान मिला इस experiment को इसके in his second year in high school जब उसका जो second year था high school का Richard Bright began to research that lead to his discovery of an unknown insect hormone उसने क्या discovery की एक unknown जिस जो insect जो केड़े के hormone जिसके बारे में पता नहीं था ना उसकी इसने खोज कर दी indirectly it also led to his new theory on the life of cells जो कोशिका होती है cells होती है उसकी जो new theory पर भी इसको वो ले गया उसको lead किया इसको the question he tried to answer was simple जो परसन था जो इसने अंसर करने की कोशिस की थी वो क्या था what is the purpose of the 12 जो 12 tiny gold सुनहेरी जो sport होते है ना ओन मनार्क प्यूपा पे उनका purpose क्या है उनका उदेश से क्या है everyone assumed the sport were just ornaments जो दूसरे होते हैं वो समझते थे कि यह तो ornaments है कोई jewelry है उनकी just for show है bright said bright ने का but doctor Urkahart did not believe it परंतु जो doctor थे न Urkahart उनको विश्वास नहीं हुआ to find the answer उत्तर का पता करने के लिए a bright and another excellent science student first had to build a device परंद सबसे पहले उन bright ने और जो दूसरे science के student थे उसको क्या परना पड़ा है कि जो device है उसको बनाना पड़ा that should जो बताता हो दिरसाता हो that the sports were producing a hormone कि जो sport है न जो gold color के scenario कर के वो क्या कर रहे है होर्मोन को produce कर रहे है necessary for the butterfly full development जिसकी जो आप सकता होती है butterfly की development के लिए उसके उत्थान के लिए this project won a bright first price जो project sign का क्या मिला इनको first price मिला in the country फेर जो country का फेर था and entry into international science and engineering fair जो इनको क्या कांपर जो entry मिली अंतर राष्ट्रिय भी ज्यान और engineering fair में इनको जगय मिलगी entry मिलगी there he won the third place place for जो जो जी उनको कौन सा place मिला वहां पर तीसरा स्थान मिला जो जो जी का he also got a chance to work during the summer at the entomology laboratory जो entomology होती है insect की जो study होती है उस laboratory में इसको जो काम करने का मोका मिला कब summers में गर्मियों में of the Walter Reed Army Institute of Research जो army का जो institute था ना संस्थान था research का वहां पर इनको काम करने का मोका मिला as a high school junior जब यह high school junior थे Richard Abright continued his advanced experiment जो अपने experiment करते थे उनको इनने जारी रखा उन्दा मोनार्क प्यूपा जो butterfly है उस पर मोनार्क पर that year उस साल क्या हुआ this his project won first place at the international science fair जो अंतराष्ट्रिय विज्ञान मेला हुआ वहां पर इसको first place मिला स्थान मिला and gave him another chance to work in the और इनको दूसरा मोका मिला काम करने का कहां पर army laboratory during the summer जो गर्मियों के time पर इनको मोका मिला कि army laboratory में ये काम कर सके in his senior year in a culture वो क्या इन्होंने ग्रुआ क्या इनको इन्होंने ग्रोटे पाम क्या क्या हूँ क्या वो divide बट जाती है and develop into normal butterfly और किस में develop हो जाती हो एक सदान सी butterfly में wing scale only if they were fed the hormone from the gold spot only keval अगर उनको hormone है वो दिया जाए किसे वो gold spot से जो उन सुनहेरी जो spot होते हैं जो इन्होंने पहले बताये थे कि वो क्यों थे hormone produce करते हैं तो वो दिया जाए that project won first place for geology वो जो project sign का फिर जो है first place जीत गया कहां पर at the international fair जो अंतर राष्ट्रिय जो fair हुआ था वहां पर he spent the summer after graduation जो graduation के बाद जो summer था गर्मिया इन्होंने बताई कहां पर doing further work आगे का जो काम करते रहे कहां पर at the army laboratory में and the laboratory of the US department of agriculture और कौन सी laboratory में इन्होंने काम किया army laboratory में और कहां पर university US department of agriculture था उसकी laboratory में इन्होंने काम किया work किया the following summer जो अगले जो गर्मिया आई after his freshman year at Harvard University Harvard University में जो इनका जो freshman year था उसके बाद a bride went back to the laboratory of department of agriculture में वहां पर ये वापस चले गए and did more work on the hormone from the gold spot और जो gold spot से जो हार्मोन निकल रहे थे ना उसको इन्होंने और ज्यादा काम किया scientific जो work किया using the laboratory sophisticated instrument जो बहुत ही high-five जो instrument थे ना laboratory के उनका प्रियोग करते हुए use करते हुए he was able to identify the hormone chemical structure वो able था युग्य था identify करने में पता लगाने में क्या पता लगाने में hormone का chemical उसके जो chemical का structure किस तरह का होता करती किस तरह की होती है उसको पता करने में सक्सम हो गया able हो गया year and a half later एक डेड़ साल बाद क्या हुआ during his junior year के दुरान a bright got the idea for his new theory जो इसको idea मिला जो new theory का about cell life के जो cell की जो life कैसे होती है it came while he was looking at x-ray जो जो idea आया उसको कब आया जो एक x-ray को देख रहा था photo of the chemical structure पे hormone का जो chemical structure होता है न उसके photo को देख रहा था जब उसके दिमाग में क्या आया एक idea आया when he saw those photo जब उने उन फोटो को देखा a bright did not search जब a bright चिलाया नहीं जो इरो का एक जो word होता है जब कोई scientist जो word यो experiment कर रहे होते हैं और जो इनको experiment successful हो जाता है न जैसे दूसरे बोलते हैं कोई victory हो गई तो हुरा ऐसे हम जीत गए तो ऐसे ही जो scientist होते हैं जो बोलते हैं Eureka तो इसे नों ने ऐसा कुछ नहीं बोला Eureka word और even I have got it और ये भी नहीं बोला कि मैंने खोज कर ली है I have got it the photos gave him the answer to one of the biology puzzles दो एक जो photos थे इनको क्या दिनों ने answer दिये किसके जो biology की एक जीव विग्यान की क्या थी एक puzzle थी एक रहस्य था एक जिसका अभी तक किसी को पता नहीं था how the cell can read the blueprint of its DNA कि जो cells होती हैं वो कैसे पढ़ सकती हैं किसी blueprint को किसके जो DNA होता है DNA, RNA होता है न उसके जो blueprint को कैसे वो read कर सकती हैं पढ़ सकती है DNA is the substance in the nucleus of a cell जो DNA होता है क्या substance होता है पदार्थ होता है किसी nucleus of a cell जो nucleus होता है न cell का उसके अंदर वो होता है that contain heredity और जो जिसके अंदर क्या होते है heredity यानि कि जो once वादय के जो गुण होते हैं उसके अंदर वो होते हैं it determines the form the function of the cell और यह क्या determine करता है क्या पता लगाता है कि form क्या है और इसका function क्या है किसी cell का कैसे काम करते हो thus DNA is the blueprint for life और इस प्रकार जो DNA होता है वो क्या होता है blueprint होता है किसका life का जिन्दगी का blueprint होता हो a bright and his college roommate James Aron worked all that night drawing picture and constructing plastic model of the molecule to show how it could happen जो a bright था और उसका जो college का जो roommate था ना जिसका नाम ये James Aron था उन्होंने जो शारी रात थी वो किस में बिताई draw करने में जो pictures को draw करने में और क्या वो construct करने में वो प्लास्टिक का model बना रहे थे molecule का क्या दर्शाने के लिए कि वो कैसे होता है how it could happen together साथ मिलके they later wrote the paper बाद बेनों ने जो theory को explain करते हुए क्या लिखा एक paper लिखा इनों ने surprising no one who knew him को उनको नहीं जानता था Richard Abright graduated from Harvard with highest owner जो highest सबसे उंचे जो सम्मान के साथ वो graduate हुए second in his class of 15-10-1510 बच्चों के जो class में उने second जो स्थान प्राप्त किया Abright went on to become a graduate student research at Harvard Medical School फिर कहाँ चले गए graduate बनने के लिए कहाँ पर research करने के लिए Harvard Medical School में there he began doing experiment to test his theory वहाँ पर जो इसने अपनी जो theory दी थी ना उसको prove करने के लिए experiment करने इसनों ने start कर दिये if the theory proves correct अगर जो इनों ने theory दी है वो सही साबित हुई it will be a big step toward understanding the process of life जो हम life है उसकी जो process होती है जिंदगी की जो क्रिया होती है उसको जो understand करने में समझने में बहुत ही बड़ा योगदान होगा है it might also lead to new idea for preventing some type of cancer अगर ये ये भी हो सकता कि हम जो बिमारिया होती है cancer की उससे बच जाएं and other diseases और दूसरी बिमारियों से all of these is possible because of a bright scientific curiosity जो उसकी जो scientific curiosity थी जानने की जो इच्छा थी उसी के कार्ण ही ये सब कुछ हुआ है his high school research into the purpose of the sports on the monarch poopa eventually led him to his theory about cell life जो यो monarch poopa थे ना इनके उपर जो इन्होंने research की थी कि उनका जो purpose क्या है जो gold color के जो scenario जो sport होते हैं उनका तो वो ही जो चीज थी जो इनको आगे लेकर cell life के बारे में जो इन्होंने theory दी जो ये काम हो कर पाए Richard Abright has been interested in science since he first began collecting butterfly वो जब से ही जो science विज्ञान में इनकी रूची थी जब वो छोटे से थे और उन्होंने butterfly को collect करना start किया था but not so deeply that he has no time for other interest पर ये बात नहीं है कि जो दूसरे interest होते हैं रूची होते हैं उनके लिए इसके पास time नहीं है Bright also became a champion debater वो वारतालाप जो debate करते हैं एक दूसरे के साथ competition होता है उसमें भी वो champion बने and public speaker और समाजिक अबने speaker बने and a good canoist और canoist बने जो एक वो होते हैं ना एक आदमी जो किस्ति वो चलाता है पैडल मारता हो आतों से तो वो भी इनको हुरूची थी रश्ट था and all around outdoor person और वो एक बारी आउटडोर पर्शन भी बने यह निके भाई जो आदमी हो बाहर नहीं जाता है बाहरी दुनिया के जिसको कुछ ग्यान नहीं होता है यह एक वो किताबी कीडा नहीं थे यह बाहर भी यह गए पर्टिकुलर ओफ नेचर परकरती के जो फोटो लेते हैं और साइन्टिफिक एग्जिबेट और जो साइन्टिफिक जो परदर्शनी होती है उनके भी यह फोटो लेते हैं इन हाई स्कूल रिचर्ड अब्राइट वाजे स्ट्रेट एश्टुडेंट जो हाई स्कूल में वो क्या थे उनके ए आते थे वह बिल्कुल ए ग्रेड आते थे विकाज लर्निंग वाज इजी क्योंकि जो पढ़ना था वो असान था ही टरंड ए लोट ओफिज एनर्जी ट्वाड़ दा डिबेटिंग जो डिबेट की तरफ इसनोंने अपनी जो एनर्जी है उसको ले गई है एंड मोडल उनाइटेड नेशन कलब और वह वहां पर इन्होंने जोइन कर लिया ये कलब ही आल्सों फाउंड सम्वेर तू अडमायर रिचर्ड ए वाइनर वायर इस सोशल स्टड़ी टीचर वो उनको भी पसंद करते थे अपने जो कि सोशल निए के टीचर को एंड एडवाइजर तू बोथ कलब और जो क्या थे एडवाइजर थे शलाकार थे दोनों कलब में मिस्टर वायर वाज परफेक्ट नूल कर दे ज के लिए उस सम्वेर वह यो परफेक्ट परसंथ इनके लिए He opened my mind to new ideas A bright said उन्होंने का कि उन्होंने मेरा जो नए जो आइडियाज होते हैं उनके लिए मेरे दिमाग को उन्होंने खोला Richard would always give that extra effort Mr. Wire said जो Mr. Wire बोलते थे उन्होंने का कि हमेशा ही जितना करना होता था उससे भी ज्यादा करते थे यह क्या लगाते थे? Extra effort देते थे मेशा बहुत ही ज्यादा मेहनत करते थे What pleased me was Here was the person who put in 3 or 4 hour at night doing debate research besides doing all his research with the butterfly and his other interest वो क्या करते थे? 3 या 4 घंटे परती राथ केस में बिताते थे वो debate करने में और और वो भी अपनी जो research भी करते थे और क्या करते थे? और दूसरी अपने जो interest है रूचिया है वो भी साथ में करते थे तो multitasking वो परसंद थे वही Richard was competitive वो क्या थे? उनके अंदर क्या थे? Competition करने की चाहती Mr. Wire continued वो नोने जारी रखा but not in a bad sense परन्त वो इतने बुरे जो sense में नहीं थी कि वह competition ही करना है He explained उन्होंने explain किया Richard wasn't interested in winning for winning sake और winning to get a prize वो इसलिए नहीं competition करते थे कि मुझे तो जीतना है और इनाम जीतना है मुझे प्राइज मिलेगा रादर उसकी बजाए He was winning because he wanted to do best job he could वो अपनी जो best job करना चाहता था वो कर सकता था For the right reason He wants to be the best सही जो reasons थे कारणों के कारण वो क्या बनना चाहता था Best सबसे बढ़िया बनने के उसमें चाहती सबसे अच्छा करना हो चाहता था And that is one of the ingredient in making of a scientist और जो वही होता है जिससे आगे जाके एक बड़ा scientist बनता है Start with a first rate mind सबसे जो पहले जो शुरुवात होती है किससे होती है एक first rate जो mind होना चाहिए Add curiosity उसके अंदर क्या डालो उत्सुकता, जागरुकता, जानने की इच्छा, curiosity होनी चाहिए And mix और उसमें क्या मिला दो In the will, इच्छा सकती To win, जीतने की For the right reason, सही कार्णों के कार्ण, जीतने की A bright has these qualities A bright के अंदर ये सारी qualities थे, गुण थे From the time, the book किस time से, जब उसमें जो books थी, कौन से बुक थी वो The travel of the monarch ex जो मुम्मी ने उसको लाके दी थी यात्रा किसकी, monarch ex की Open the world of science जुनोंने जो science की जो दुनिया थी इनके लिए, खोल दी थी To him, उनके लिए Richard a bright Has never lost scientific curiosity जो Richard a bright थे ना उन्होंने कभी भी अपनी जो scientific curiosity थी ना एक विज्ञान की जाननी की जो एक इच्छा होती है उसको कभी भी इनोंने खोया नहीं तो इस प्रकार की Robert W. Peterson की बहुत ही बढ़िया सा ये लेसन था आशा करता हूँ, आपको explanation ठीक लगी होगी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए, टाटा, बाई बाई